हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत सरकार के नए IT नियमों के खिलाफ फेसबुक के मालिकाना हक वाला मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप कोर्ट अदालत पहुंच गया है। वहीं सरकार ने सभी कंपनियों को नोटिस भेजकर पूछा है कि नियम का पालन अब तक क्यों नहीं किया गया। दोस्तों, सरकार और social media कंपनियों के बीच नए IT नियमों को लेकर विवाद थम नहीं रहा है। इस बीच social media पर यह चर्चा भी खूब हो रही है कि नए IT नियमों की नहीं मानने पर फेसबुक और ट्विटर जैसे सोशल नेटवर्किंग साइट्स बंद हो सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये विवाद है क्या। दोस्तों, सरकार और social media कंपनियों के बीच विवाद नए IT नियमों की वजह से शुरू हुआ, जिन्हें भारत सरकार ने 26 मई से लागू कर दिया है। नए नियमों के अनुसार व्हाट्सएप और फेसबुक जैसी social media प्लेटफॉर्म्स के जरिए भेजे और शेयर किए जाने वाले मैसेजेस के ओरिजिनल सोर्स को ट्रैक करना जरूरी है। यानी अगर कोई गलत या फेक पोस्ट वायरल हो रही है तो सरकार कंपनी से उसके ओरिजिनेटर के बारे में पूछ सकती है और social media कंपनियों को बताना होगा कि उस पोस्ट को सबसे पहले किसने शेयर किया था। दोस्तों, नए नियमों के अनुसार social media कंपनियों को किसी पोस्ट के लिए शिकायत मिलने पर उसके खिलाफ कार्रवाई करनी होगी। इसके लिए कंपनियों को तीन अधिकारियों, chief compliance officer, nodal contact person और रेजिडेंट गवर्नेंस ऑफिसर को नियुक्त करना होगा। ये अधिकारी भारत के ही रहने वाले होने चाहिए और इनका contact number social media website के अलावा ऐप पर होना अनिवार्य है ताकि लोग शिकायत कर सकें। इसके साथ ही अधिकारियों के लिए शिकायत का अपडेट देने के लिए 15 दिनों तक समय सीमा तय की गई है। कंपनियों को पूरे सिस्टम पर नज़र रखने के लिए स्टाफ रखने को कहा गया है। दोस्तों, नए IT नियमों का सरकार ने बचाव किया है और कहा है कि इसमें किसी के निजता का हनन नहीं होता है। सरकार का कहना है कि नए IT नियमों के तहत देश की संप्रभुता या सार्वजनिक व्यवस्था और देश की सुरक्षा से जुड़े बेहद गंभीर अपराध वाले संदेशों को रोकने या उसकी जांच के लिए ही उनके मूल स्रोत की जानकारी मांगने की जरूरत होती है। दोस्तों, नए IT नियमों की घोषणा 25 फरवरी को की गई थी और ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप जैसी social media कंपनियों को इसे लागू करने के लिए तीन महीने का समय दिया गया था। नियमों का पालन न करने के परिणाम स्वरूप इन social media कंपनियों पर कार्रवाई की जा सकती है। दोस्तों, व्हाट्सएप ने नए IT नियमों को लेकर भारत सरकार के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में केस दायर कर नियमों को रोकने की मांग की है।
व्हाट्सएप का कहना है कि नए नियमों से यूजर्स की प्राइवेसी प्रभावित होगी। ये एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ देगा और लोगों के निजता के अधिकार को मौलिक रूप से कमज़ोर कर देगा। दोस्तों, अब सवाल यह है कि नियमों को मानने से व्हाट्सएप को क्या नुकसान होगा। दरअसल नए नियमों के तहत व्हाट्सएप को यूजर्स के सभी मैसेजेस को ट्रेस करना होगा और ऐसा करने से लोगों का व्हाट्सएप से भरोसा उठ जाएगा। व्हाट्सएप का कहना है कि चैट ट्रेस करना एक तरह से वैसे ही है जैसे हमारे यूजर्स के फिंगरप्रिंट की जानकारी मांगी जा रही हो। दोस्तों, नए आईटी नियमों से आम लोगों को क्या नुकसान होगा? दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि नए नियमों के अनुसार व्हाट्सएप को सभी मैसेजेस को ट्रेस करना होगा और यूजर्स के सभी प्राइवेट मैसेजेस का हिसाब कंपनी के पास रहेगा। इसके साथ ही social media कंपनियां यूजर्स का और भी ज़्यादा डेटा कलेक्ट करेंगी। दोस्तों, अगर कंपनियां नए नियमों को नहीं मानती हैं तो उन पर मौजूदा आईटी एक्ट के तहत ही एक्शन होगा। हाल ही में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि ये कोई कानून नहीं है और सिर्फ गाइडलाइंस हैं। अगर social media कंपनियां नई गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करती हैं तो उन पर मौजूदा आईटी कानून के तहत ही कार्रवाई होगी। दोस्तों, नए आईटी नियमों के खिलाफ व्हाट्सएप कोर्ट पहुंच गई है, लेकिन गूगल और फेसबुक का कहना है कि वे नए नियमों का पालन करने की कोशिश कर रहे हैं। फेसबुक ने कहा कि हम नए नियमों का पालन करने के लिए सुधार करने की ओर काम कर रहे हैं। दोस्तों, माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर ने केंद्र सरकार की तरफ से नई गाइडलाइन को लागू करने के लिए छः महीने का समय मांगा है। वहीं भारतीय माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू ऐप ने सरकार की गाइडलाइन को लागू कर दिया है। तो दोस्तों, आप लोगों की सरकार द्वारा बनाए गए ये आईटी के नए नियमों के बारे में क्या कहना है, ये सही हैं गलत हैं, जो भी आप लोगों की राय हो आप हमें कमेंट सेशन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें ताकि सबको इसके बारे में पता चल सके। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।